क्या हार में क्या जीत में, क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में। कर्तव्य पथ पर जो भी मिला, यह भी सही वह भी सही। वरदान नहीं मांगूँगा, कुछ भी हो पर हार नहीं मानूँगा। जन्म के साथ ही मेरे को बाय बर्थ कैटरेक्ट था, जिसकी वजह से आ, मैं देख नहीं पाता था। फॉर्चुनेटली उसके बाद थ्रू कॉन्टैक्ट लेंसेज, स्पेक्स मैं देख पाता था, अपने रोज़मर्रा के काम कर पाता था। मैं एज अ नॉर्मल स्टूडेंट ही था, क्योंकि मेरे को सिर्फ स्पेक्स था। उसकी वजह से कुछ बच्चे मजाक ज़रूर उड़ाते थे, पर कहीं ना कहीं मेरे मम्मी पापा हमेशा मेरे से यही कहते थे कि उन चीज़ों को आप ध्यान मत दो। मेरे को क्रिकेट का बचपन से ही शौक़ था, तो मैं ऐसे क्रिकेट प्लेग्राउंड में खेल तो नहीं रहे थे, सीनियर्स लोग थे, कुछ खेल रहे थे वो। मेरे को आके लेफ्ट आई में बॉल लग गया, उसकी वजह से इंजरी हुआ और फॉर्चुनेटली हम लोगों को पता चला कि मेरे को लेफ्ट आई में ग्लोकोमा है, जो कि पहले से ही डेवलप हो रहा था, पर वो उस इंजरी के चलते ही हमें पता लगा कि ऐसा कुछ आ, मेरे को दिक्कत हो रहा है। तो ऐसा हुआ कि <laughs> आ, मेरा सिलेक्शन हुआ, मेरा उसमें सेकंड रैंक आया अपने कैटेगरी में और मेरे को नेशनल लॉ स्कूल बैंगलोर मिल रहा था, जो कि लॉ के फील्ड में बेस्ट कॉलेज है अपने कंट्री में। और डिक्टेट करना एक अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज था मेरे लिए, क्योंकि जब आप खुद लिख रहे होते हो और डिक्टेट कर रहे होते हो उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो वो उसके साथ डील करते हुए मैंने पहला अटेम्प्ट दिया। जब मैंने दिया भी, उसके बाद जब मैं बाहर आया तो मुझे उम, कम ही उम्मीद थी और उसी के चलते मेरा पहला Mains तो नहीं हो पाया था। पर मुझे ये कॉन्फिडेंस ज़रूर था इस एक्सपीरियंस से कि नहीं, मैं कैपेबल हूँ, मेरे अंदर वो इंग्रेडिएंट्स तो मौजूद है, बस मेरे को अपने ऊपर ये ट्रस्ट रखने की ज़रूरत है। प्रेसिडेंट राष्ट्रपति से अवार्ड भी मिला था, सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस मिला था। D P S R K Puram का गोल्डन जुबली फंक्शन था उस समय, तो उसके चलते उन्होंने मेरे को वहाँ पे इनवाइट किया था, उनसे मेरे को अवार्ड भी मिला था। वो एक एक ऐसा टाइम था जब आपको लगा कि जितना भी आपने मेहनत किया है वो सब सफल हुई। जैसे कि मेनली मेरा मेरा जो टारगेट है कि जो जिन लोगों को भी कुछ दिक्कतें हैं अपने लाइफ में, फिज़िकल चैलेंजेस हैं, डिफरेंटली एबल्ड कम्युनिटी हमारी काफ़ी बड़ी है इंडिया में, तो मेरा इस इस वीडियो के माध्यम से यही एक एम है कि ये मैं स्टोरी उन तक पहुंचा सकूं और उनके लिए एक एग्जाम्पल पेश कर सकूं कि नहीं, आपके साथ दिक्कतें कुछ भी हो सकती हैं, अगर आपके अंदर एक जज्बा है, एक डिटर्मिनेशन है, तो आप उसको फुलफ़िल कर सकते हैं। आप लाइफ में कुछ कर सकते हैं जो बाकियों के लिए एक मिसाल बन सके।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम स्पर्श गुप्ता है। हाल ही में मैंने सिविल सर्विस परीक्षा में 562 रैंक हासिल किया है और मैं बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। आज मैं यहाँ Delhi Knowledge Track पर अपनी अब तक की जो मेरा सफ़र रहा है, जर्नी रही है, उसको साझा करने यहाँ आया हूँ। और it would be a great pleasure for me to आप सबके साथ मैं यहाँ पे अपनी जर्नी के कुछ लम्हे, कुछ किस्से यहाँ पे शेयर कर सकूँ। और जो भी कुछ लोग जैसे कि मेनली मेरा मेरा जो टारगेट है कि जो जिन लोगों को भी कुछ दिक्कतें हैं अपने लाइफ में, फ़िज़िकल चैलेंजेस हैं, डिफरेंटली एबल्ड कम्युनिटी हमारी काफ़ी बड़ी है इंडिया में। परसेंट ऑफ अगर हम फैक्ट्स की बात करें तो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स के अराउंड 1.67% ऑफ द पीपल हैं जो डिफरेंटली एबल्ड हैं अपनी कंट्री में। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि वो निकलना नहीं चाहते या सरकमस्टांसेस ऐसे हैं कि वो बाहर नहीं आ पा रहे। तो मेरा इस इस वीडियो के माध्यम से यही एक एम है कि ये मैं स्टोरी उन तक पहुंचा सकूं और उनके लिए एक एग्जाम्पल पेश कर सकूं कि नहीं, आपके साथ दिक्कतें कुछ भी हो सकती हैं, अगर आपके अंदर एक जज्बा है, एक डिटर्मिनेशन है, तो आप उसको फुलफ़िल कर सकते हैं। आप लाइफ में कुछ कर सकते हैं जो बाकियों के लिए एक मिसाल बन सके। मेरा जन्म 1991 में हुआ और जन्म के साथ ही मेरे को बाय बर्थ कैटरेक्ट था, जिसकी वजह से आ, मैं देख नहीं पाता था। शुरू के 2-3 महीने तो मेरे माता-पिता तक को पता नहीं चला कि मेरे को ऐसी कोई दिक्कत है, क्योंकि बचपन में बच्चे होते हैं कि अपने आप आप एक्शंस करते हो और कुछ नहीं ज़्यादा पता चल पाता है कि उन्हें लगता है नहीं नॉर्मल बिहेवियर है, और उनको भी अंदाज़ा नहीं लगा। लेकिन धीरे-धीरे शायद जब मैं 3 महीने का था तो किसी ने घर में बोला कि नहीं, इसके आंखों में कुछ तो है, आप एक बार चेक करा लीजिए। तो तब जाके शायद उन्हें पता चला कि मैं देख नहीं पाता। तो काफ़ी काफ़ी उन्होंने स्ट्रगल किया, इधर उधर मेरे को काफ़ी सारे डॉक्टर्स के पास दिखाया, अलीगढ़, दिल्ली, दिल्ली भी काफ़ी जगह दिखाया। फिर फाइनली चार महीने की उम्र में मेरे दोनों आंखों का कैटरेक्ट के लिए ऑपरेशन हो गया था, यहाँ इधर श्रॉफ आई सेंटर दिल्ली में ही। फॉर्चुनेटली उसके बाद थ्रू कॉन्टैक्ट लेंसेज, स्पेक्स मैं देख पाता था, अपने रोज़मर्रा के काम कर पाता था। चीज़ें आसान नहीं थी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी कि जो मैं औरों से थोड़ा अलग भी था, तो आ, मेरे माता-पिता को उस उस तरीके से काफ़ी मेहनत करनी पड़ी मेरे साथ।
जिसमें कि पहली बार जब मैं अपना स्कूल का एडमिशन के लिए टेस्ट लिखने गया या एडमिशन देने गया तो ओरल में मेरे साथ कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन लिखने में मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम होता था। तो मेरे मम्मी ने मेरे साथ उस टाइम बहुत ज़्यादा मेहनत करी और कैसे ना कैसे करके फिर नेक्स्ट टाइम मैं, इसीलिए मेरा एडमिशन जो मेरा निर्मला कॉन्वेंट स्कूल जहाँ से मेरी primary education secondary tenth class मैंने पास किया, वहाँ पे जो मेरा एडमिशन था वो एक साल लेट था इसी की वजह से। तो काफ़ी मेहनत करी उन्होंने मेरे ऊपर और मैंने भी अपनी आ, मुझे नहीं अंदाज़ा ज़्यादा <laughs> उस उस समय कहाँ आपकी मेमोरी होती है। तो वो वो ऐसा वक्त था कि आ, तब उन लोगों ने काफ़ी मेहनत करी और मेरे को एक नामी गिरामी मेरे शहर का बुलंदशहर का it was one of the prestigious college English medium school था। मेरे आ, मम्मी पापा का स्पेशली हमेशा से ही ये सपना था कि जो उन उनके बच्चे हैं वो इंग्लिश मीडियम स्कूल में ही पढ़ें। क्योंकि वो नहीं पढ़ पाए तो वो चाहते थे कि बेस्ट से बेस्ट एजुकेशन हम लोगों को मिले। तो उस लिहाज से मैं बहुत लकी था कि मुझे उस वो अपॉर्चुनिटी मिली कि अच्छी एजुकेशन मुझे प्राप्त हो। बाकी जनरली स्टार्टिंग में मेरे को मैं एज अ नॉर्मल स्टूडेंट ही था क्योंकि मेरे को सिर्फ स्पेक्स था, उसकी वजह से कुछ बच्चे मजाक ज़रूर उड़ाते थे, पर कहीं ना कहीं मेरे मम्मी पापा हमेशा मेरे से यही कहते थे कि उन चीज़ों को आप ध्यान मत दो, आ, समाज है, समाज में लोग हैं, उनको ज़्यादा पता नहीं था उस समय भी, मतलब क्योंकि बच्चे उस तरीके के कम ही होते हैं, आपको इतना अंदाज़ा नहीं होता। और तो और उस उम्र में बच्चों में कुछ ज़्यादा एक एक नॉटीनेस जिसे कह सकते हैं या एक लड़कपन या जिस जैसे भी कह सकते हो आप उसको, वो था। तो उस वजह से you know इतना माइंड करने करने करना कोई सेंस नहीं बनाता था। बाकी जो भी मेरे टीचर्स थे या और लोग थे, उन्होंने मेरे को हमेशा ही उसमें सपोर्ट करा कि जो भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मुझे मिलनी चाहिए, जो भी स्टेज पे अगर कुछ करना है या कोई भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी है, सिंगिंग है या कोई भी बोलना है असेंबली में, उसमें मेरे को कभी इस तरीके का फीलिंग नहीं आया कि मेरे को कोई रोक रहा है। अ, लेकिन ये शायद थर्ड स्टैंडर्ड की बात रही होगी 2001 में कि मैं प्लेग्राउंड में खेल भी नहीं रहा था, खाली अ, मेरे को क्रिकेट का बचपन से ही शौक़ था, तो मैं ऐसे क्रिकेट प्लेग्राउंड में खेल तो नहीं रहे थे, सीनियर्स लोग थे, कुछ खेल रहे थे वो, मेरे को आके लेफ़्ट आई में बॉल लग गया, तो उसकी वजह से इंजरी हुआ और फॉर्चुनेटली हम लोगों को पता चला कि मेरे को लेफ़्ट आई में ग्लोकोमा है, जो कि पहले से ही डेवलप हो रहा था, पर वो उस इंजरी के चलते ही हमें पता लगा कि ऐसा कुछ आ, मेरे को दिक्कत हो रहा है। और हमने डॉक्टर्स को दिखाया, काफ़ी कंसल्टेशन भी किया, लेकिन आ, कुछ उसका रिज़ल्ट निकला नहीं। मेरे सर्जरी होने के बाद भी मैंने अपने लेफ़्ट आई की रोशनी लगभग दस साल की उम्र में उस स्टेज पे खो दी थी। उसके बावजूद भी लेकिन ये ये मेरी खुशकिस्मती थी कि हम लोगों ने हार नहीं मानी। मेरे पेरेंट्स, मेरी सिस्टर, मेरी यंग से मेरी छोटी बहन है, आ, हम लोग वो वो उन लोगों ने हमेशा ही मेरा आ, साथ दिया, हमेशा ही मेरे को मोटिवेट किया कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। और इवन मेरे आ, जो टीचर्स थे, स्कूल मैनेजमेंट ने मेरा काफ़ी सपोर्ट किया। उस साल के मैं थर्ड स्टैंडर्ड के फाइनल्स नहीं लिख पाया था, पर हाफ ईयरली में मेरे अच्छे नंबर होने के वजह से उन्होंने मेरे को डिटेन नहीं किया, नेक्स्ट क्लास में आ, मेरे को दाखिला मिल गया था। और यहाँ तक कि जो मेरे क्लास टीचर्स थे वो मेरे को घर पे मिलने आए, उन्होंने भी मेरे को हौसला हौसला अफजाई करी कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप अपना टाइम लो, जो भी रिकवरी टाइम है, और उसके बाद ही आप क्लास आओ। और उन्होंने मेरे को बहुत साथ दिया इस मामले में कि मैं उस आ, उस सिचुएशन से बाहर निकल पाऊँ। काफ़ी हद तक फिर उसके बाद नॉर्मल था। और I think वो ही एक बिगनिंग था जब मैं एक एवरेज स्टूडेंट से एक गुड स्टूडेंट की तरफ अग्रसर हुआ। फिफ्थ सिक्स्थ में आके मैं मतलब थोड़ा बेटर हुआ स्टडीज़ में, और फिर सेवेंथ एट्थ में आके I was in the top most bracket of my class. किसी भी तरीके की एक्टिविटीज़ रही हों, कॉम्पिटिशन्स रहे हों, एनुअल फंक्शन हो, हर चीज़ में मैं पार्टिसिपेट करता था। साथ ही साथ uh, शायद मेरा जो एजुकेशन का बेस था, सब्जेक्ट्स का बेस था, वो उन्हीं कुछ ईयर्स में फ्रेम हुआ। मेरा सोशल साइंसेस की तरफ इंटरेस्ट हमेशा से ही था, तो उसकी वजह से एक सोसाइटी की तरफ एक कह सकते हैं कि एक क्यूरियोसिटी हमेशा से ही थी मेरी, तो वो मेरे को अट्रैक्ट करता था। और मेरे फादर चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, तो बचपन से ही आ, कह सकते हैं कि घर में वो माहौल देखा तो पापा भी कहते थे कि नहीं तुम्हें चार्टर्ड अकाउंटेंसी करना है, मेरी खुद की प्रैक्टिस है, ऐसे कौन संभालेगा। तो वही एक हमेशा से रहा कि नहीं बचपन से ही कि सीए बनना है, सीए बनना है। और टेंथ के बाद इसकी वजह से ही मैंने कॉमर्स भी चूज़ किया। टेंथ में मेरा 93.33% था और मैं अपने स्कूल में सिक्स्थ रैंक था। तो उस समय तक लेकिन हम लोगों को इस बारे की कभी जानकारी नहीं थी कि ये फिज़िकली हैंडीकैप सर्टिफिकेट भी कुछ चीज़ होता है, आपको एग्ज़ाम्स में एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, आपको फैसिलिटीज़ मिलती हैं जिससे कि आप अपनी जो लिमिटेशंस हैं उससे ऊपर उठ के एक इक्वल फुटिंग पे और लोगों से कम्पीट कर सको। लेकिन वो ना होने के बावजूद भी हमेशा ही मेरा टेंथ में एकेडमिक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा था, तो उसकी वजह से I was fortunate कि मैं आ, मेरा टेंथ में अच्छा स्कोर आया और उसी की वजह से आ, क्योंकि बुलंदशहर एक छोटा शहर है, वहाँ पे एजुकेशन के मामले में अपॉर्चुनिटीज़ अभी भी थोड़ा कम है, तो इसकी वजह से मेरा रुझान हुआ कि मैं दिल्ली में आके पढ़ूँ। तो मैंने काफ़ी जगह ट्राई किया, यहाँ दिल्ली पब्लिक स्कूल वसंत कुंज का भी मैंने इंटरव्यू दिया, वहाँ पे मेरे को as a day scholar admit कर लिया था। तो मेरे को इंटरव्यू में प्रिंसिपल ने बोला कि आप आपको हम day scholar as a day scholar तो दे सकते हैं, लेकिन हॉस्टल में पता नहीं आप अकेले कैसे मैनेज कर पाओगे या कैसे करोगे। और यहाँ तक कि इतना भी बोल दिया था कि प्री बोर्ड के नंबर मेरे ऐसा 95% कुछ थे, तो पता नहीं ये आपको मेरिट के बेसिस पे मिले हैं या एज अ सिंपैथी मिल गए। तो ये थोड़ा सा एक चैलेंज रहा है मेरे लिए हमेशा ही ना, मतलब एक्चुअली ये अभी तक भी है, कई लोगों को लगता है कि नहीं इसके लिए तो रिजर्वेशन है और वैसे भी पढ़ाई में अच्छा है तो बहुत आसान है, हो जाएगा। पर मेरा उस उस मामले में यही रहा है कि मैं हमेशा ही उन चीज़ों को इग्नोर करता आया हूँ और मेरा ध्यान हमेशा यही रहता है कि अपने आप में सुधार लाओ, अपने आप पे वर्क करो और जो चीज़ें आपके लिए हैं अवेलेबल उनका पूरी तरीके से हमें यूज़ करना चाहिए। वो हमारे को कोई you know ऐसा नहीं है कि they are doing any charity, वो सारे हमारे एंटाइटलमेंट्स हैं, राइट्स हैं हमारे, जिससे कि हम लोग आ, समाज में इक्वल फुटिंग पे कम्पीट कर सकें, हमें भी बराबर का रिप्रेजेंटेशन मिल सके सोसाइटी में। और तो मेरा हमेशा से ही यही Motivation रहा है। और आ, मेरे को उस समय मेरे ख्याल से मतलब मेरे पेरेंट्स भी साथ में थे उस समय, हमें काफ़ी बुरा लगा, लेकिन आ, और लोग भी हमारे जो आसपास के थे और मेरे पेरेंट्स ने भी हमेशा यही कहा कि कोई बात नहीं बेटा, ये तो मतलब लगा रहता है, लेकिन तुम्हें ऐसा कुछ करना है कि ये लोग तुम्हारे पास खुद चल के आए कि हमारी गलती थी, हमने गलत सोचा तुम्हारे बारे में। तो लकीली मेरे को उससे बेटर स्कूल था, Delhi public school R K Puram है, it's one of the good schools in Delhi NCR. वहाँ पे मेरे को एडमिशन मिला अपने मेरिट के बेसिस पे, मेरे बोर्ड के मार्क्स के बेसिस पे, और मैं वहाँ पे दो साल हॉस्टल में भी रहा। नॉर्मल एबल बॉडी बच्चों के लिए भी पेरेंट्स डरते हैं कि वो भेजें नहीं भेजें, लेकिन स्पेशली मेरी मदर जो थी उनका हमेशा से ही ये नज़रिया था कि नहीं कब तक वो घर पे रहेगा, तो हमें भेजना ही है उसे बाहर। तो मैंने एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ हॉस्टल में रह के Delhi public school R K Puram से किया। वहाँ पर भी कुछ ना कुछ चैलेंजेस थे, क्योंकि एक्चुअली आपके जो डे स्कॉलर्स हैं मतलब वो एक, मैं हमेशा क्लास में आगे ही बैठता था, तो उन्हें लगता था पता नहीं क्या है, इसकी वजह से हमें भी आगे बैठने का चांस नहीं मिलता, या उस तरीके से टीचर्स हमेशा इसकी तरफ ही ध्यान देते हैं। तो वो वाले एक थोड़े से चैलेंजेस हमेशा ही रहते थे। लेकिन फिर उसके साथ ही मेरे लाइफ में हमेशा ही कोई ना कोई इतने अच्छे लोग मेरे साथ रहे, जुड़े रहे हैं। मेरा हॉस्टल लाइफ बहुत ही, जिसे कहते हैं, बहुत ही अच्छा था। जो मेरे प्रिंसिपल थे उस समय डॉक्टर सैनी, उनका भी काफ़ी सपोर्ट रहा। मेरे क्लास टीचर्स जितने भी थे उनका बहुत सपोर्ट रहा, जिसकी वजह से ट्वेल्थ में मैंने ऑल इंडिया सीबीएसई टॉप किया था स्पेशल कैटेगरी में विद 94.8 परसेंटाइल। जब शुरू में उस समय भी एक अजीब सा वो होता है, क्योंकि आपका परफॉर्मेंस हमेशा से ही अच्छा रहा था, तो टीचर्स का भी एक्सपेक्टेशन था कि ये स्कूल से टॉप करेगा जनरल कैटेगरी में ही। तो जब स्टार्टिंग में रिजल्ट आया इनिशियली, तो मेरे को काफ़ी धक्का लगा कि कहाँ पे कमी रह गई और कुछ कुछ सब्जेक्ट्स में मेरे मार्क्स कम रह गए, जिसमें मुझे उम्मीद था कि शायद और बेटर मार्क्स आएंगे। तो काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट था उस समय। लेकिन दोपहर तक पता चला कि मेरे प्रिंसिपल का खुद फ़ोन आया कि आपका ऑल इंडिया सीबीएसई रैंक वन आया है अपने कैटेगरी में। तो एक एक अलग ही फीलिंग था, और वो तो उसने तो मतलब आपका वो दिन कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। वो एक ऐसी फीलिंग थी कि शायद वो कुछ शब्दों में बयां कर पाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन आ, उसके चलते ही मेरे को आ, फिर 2012 में माननीय पूर्व प्रेसिडेंट राष्ट्रपति से अवार्ड भी मिला था, सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस मिला था। डीपीएस आर के पुरम का गोल्डन जुबली फंक्शन था उस समय, तो उसके चलते उन्होंने मेरे को वहाँ पे इनवाइट किया था, उनसे मेरे को अवार्ड भी मिला था। वो एक एक ऐसा टाइम था जब आपको लगा कि जितना भी आपने मेहनत किया है वो सब सफल हुई। इसमें भी ऐसा नहीं था कि सब कुछ आसान था, क्योंकि एक्चुअली आपको सीबीएसई में एक्स्ट्रा टाइम और जो भी आपको फैसिलिटीज़ चाहिए होती हैं एग्ज़ाम लिखने के लिए, उसके लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो वो एक्चुअली हम लोग सीबीएसई खुद जाके करके आए थे, दिल्ली आए थे मेरे फादर, एक दो दिन हमें चक्कर लगाने पड़े थे ऑफिस के। फिर वहाँ पे जाके हमें पता चला कि वो काम तो स्कूल का है, आप क्यों आए हैं। तो यहीं पे कुछ कुछ चीज़ों के बीच में मतलब हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें थोड़ा लैक ऑफ अवेयरनेस कह लीजिए, इस चीज़ों के बारे में जागरूकता कम कह लीजिए कि वो थी उस समय जो हमें फेस करनी पड़ती थी। तो आजकल वैसे समय काफ़ी बदला है, क्योंकि मैं देखता हूँ कि अब इन चीज़ों के बारे में काफ़ी अवेयरनेस है लोगों में, और मेरा भी यही नज़रिया है इन वीडियोस के थ्रू, ये प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, कि ये वाली सारी चीज़ें हम लोग लोगों तक पहुँचाएँ, जिससे कि ये वाले जो चीज़ें हैं, जो जो चैलेंजेस हम लोगों को फेस करने पड़ रहे हैं वो आगे के बच्चों को ना करने पड़े, और इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले without any efforts of their side. जो एफर्ट्स एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन या इंस्टीट्यूशंस को करने की ज़रूरत है वो खुद से करें। और यही यही एक हमेशा से मेरा एम रहा है। ट्वेल्थ करने के बाद ऐसे जैसे मैंने कहा कि सीए करने का था तो मैंने सीए का एंट्रेंस दिया था। साथ ही साथ आप एक अच्छे कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं तो आपका इंटरेक्शन होता है, आपकी नॉलेज बढ़ती है। तो मुझे पता चला कि एक लॉ एंट्रेंस भी कुछ होता है, लॉ भी एक आपके लिए एक ऑप्शन है उस बैकग्राउंड से कि जो आपको, तो उस उस उसके चलते मैंने देखा कुछ मेरे फ्रेंड्स प्रिपेयर कर रहे हैं, तो मैंने सोचा ये एग्ज़ाम भी दे के देखते हैं। तो ऐसा हुआ कि <laughs> आ, मेरा सिलेक्शन हुआ, मेरा उसमें सेकंड रैंक आया अपने कैटेगरी में और मेरे को नेशनल लॉ स्कूल बैंगलोर मिल रहा था, जो कि लॉ के फील्ड में बेस्ट कॉलेज है अपने कंट्री में। स्टार्टिंग में तो कोई आ, दिख नहीं रहा था कि उधर जाना है क्या है, बैंगलोर काफ़ी दूर भी था। फिर फादर का भी यही था कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी कर लो, मेरी खुद की प्रैक्टिस है, आसानी रहेगी। लेकिन मेरा कुछ लोगों से इंटरेक्शन हुआ, कुछ मेरे मेरे फादर के क्लोज फैमिली फ्रेंड्स थे, uh, मेरे मौसा जी हैं वहाँ वहाँ पे डॉक्टर एस के गुल हैं, उन uh, उनका उन, उन्होंने मेरे को सजेस्ट किया कि नहीं ये तो मतलब आपका एक one of the best colleges है और आपके लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आगे खुल सकती हैं इस फील्ड में जाने से। फिर कुछ और लोगों से भी कंसल्ट किया तो उन्होंने भी यही बोला कि बहुत अच्छा कॉलेज है आपके लिए, एक सिक्योर, उस समय तो ये भी एक एक आपके लिए सोसाइटी का हमारा पैरामीटर ऐसा है कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट था, आपको कॉर्पोरेट लॉ फर्म्स में जॉब्स मिलते हैं और टेन लैक्स एंड एबव का पैकेज आपको मिलेगा ही फॉर श्योर। तो उस तरीके की चीज़ें थी, उस सबने you know हमें कन्विंस किया कि मेरे को उस तरफ जाना चाहिए। मेरा एडमिशन यहाँ तक कि एस आर सी सी में बी कॉम ऑनर्स के लिए भी हो गया था। तो जब मैं वहाँ पे गया इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट करने के लिए, तो मेरे को वहाँ के ही जो एडवाइज़री में एक मैडम थी, उन्होंने मेरे को बोला नहीं बी कॉम ऑनर्स तो सभी ही करते हैं, लॉ करने वाले बहुत कम लोग हैं तुम्हारे जैसे, तुम्हें भी लॉ करना चाहिए। तो उस सब की वजह से मैंने ये डिसाइड किया कि मैं लॉ करूँगा। तो कह सकते हैं कि <laughs> I didn't choose law but law law choose me. So ये वाली कुछ ऐसी जर्नी थी। फिर एक कॉलेज की जर्नी रही मेरी, uh, वो भी काफ़ी उतार चढ़ावों से भरी रही, क्योंकि पहले साल के एंड में uh, मेरे जो ग्लोकोमा की प्रॉब्लम थी वो काफ़ी बढ़ गई और मेरे राइट I में आ, मेरी विजन चली गई, उसकी वजह से काफ़ी डिटोरेशन था विजन में। वो एक पीरियड था जहाँ पे बहुत सारा प्रॉब्लम्स दिखते थे, मेंटली भी फिजिकली भी, और आपको समझ में नहीं आता था कि आप क्या करो, क्योंकि उस समय मेरे साथ दिक्कत ये हो गई कि मैं ना पढ़ पाता था ना लिख पाता था खुद से, मोबिलिटी इश्यूज बहुत हो गए थे। तो उस तरीके की चीज़ों का सॉल्यूशन निकालना अपने आप में एक बहुत चैलेंजिंग फेज था वो।
वहाँ पर जैसे कि मेरी पिछली लाइफ में भी, मैं पूरी लाइफ में अब तक भी, और मेरे साथ ये बहुत ही एक खुशकिस्मती रही है कि मेरे को हर मोड़ पे इस तरीके की कोई ना कोई ऐसे पॉजिटिव लोग मिले हैं या गाइडिंग गाइडेंस मिली है जिसने मेरे को हेल्प किया कि मैं यहाँ तक आ सकूँ। तो वहाँ पे उस समय मेरे मधु सर थे, लाइब्रेरी में काम करते थे वहाँ पे कॉलेज में। उन्होंने मेरे को बताया कि नहीं, अ, हमारे एक एलुमनाई ने एक सॉफ्टवेयर हमें डोनेट किया हुआ है, उससे हम हार्ड कॉपी बुक्स को ओसीआर में कन्वर्ट कर पाते हैं, तो आप अपने बुक्स को उसके थ्रू कर सकते हो। कुछ लोगों ने मेरे को सजेशन दिया कि आप क्लासेस रिकॉर्ड कर सकते हो, वो मैंने ट्राई किया। फिर मेरा इंट्रोडक्शन मेरे लाइब्रेरियन सर ने कल्याण चक्रवर्ती से कराया, जो कि बनाना आईपी करके एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ फर्म है, उसके फाउंडर हैं। वो कम्प्लीटली ब्लाइंड हैं। उन्होंने मेरे को इंट्रोड्यूस कराया जॉस सॉफ्टवेयर से, जो कि एक फ्रीडम साइंटिफिक कंपनी करके है, उसका टेक्स्ट टू स्पीच सॉफ्टवेयर है। आ, वो क्या करता है कि जो भी आपके स्क्रीन पे चीज़ें हैं, टेक्स्ट में हैं, उसको आपको वो स्पीच में कन्वर्ट कर देता है और आप उसको हियर कर पाते हैं, आप सुन पाते हो। आप कुछ भी टाइप कर रहे हैं तो आपको वो बोल के बताएगा कि आप क्या टाइप कर रहे हो। आप उसको सुन सुन के आप सारे काम कर सकते हो। आप इंटरनेट सर्फिंग से लेके पीडीएफ्स, वर्ड डॉक्यूमेंट्स पढ़ना, लेकिन फिर भी आपको हैंड रिटन नोट्स और आपकी हार्ड कॉपीज़, क्योंकि प्रोजेक्ट्स लिखने होते थे हमें अपने कॉलेज में, पाँच पाँच हज़ार, दस दस हज़ार वर्ड के पेपर्स लिखने होते थे, रिसर्च करनी होती थी, काफ़ी सारी किताबों को आपको स्टडी करना होता था लाइब्रेरी में जाके। तो वो बहुत सारे चैलेंजेस थे, आपका आना जाना बहुत रिस्ट्रिक्टेड था। बट लकीली मेरे फ्रेंड सर्कल और मेरे टीचर्स काफ़ी सपोर्टिव थे, स्कूल मैनेजमेंट भी। यहाँ पे मैं एक चीज़ और भी ये भी कहना चाहूँगा कि हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में अगेन बहुत बड़ा ये लैक ऑफ अवेयरनेस है कि आपको हर चीज़ के लिए जाना पड़ता है एडमिनिस्ट्रेशन के पास, आपको उनको अवेयर कराना पड़ता है कि आपकी क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, आपको प्रोजेक्ट में एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, आपको एग्ज़ाम लिखने के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम चाहिए जिससे कि, और आपको स्क्राइब चाहिए या रीडर चाहिए, और आपको सॉफ्ट कॉपी में क्वेश्चन पेपर चाहिए। तो उस तरीके की आपको रिक्वायरमेंट्स आपको बतानी पड़ती हैं। यहाँ पे एक, एक ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है हमारे साथ। तो रिसेंटली पिछले पाँच छः सालों में सरकार का भी रुझान रहा है कि नए नए ये स्कीम्स लाएं, और हमारा ये नया पर्सनस विद डिसेबिलिटी एक्ट भी आया है, उसकी वजह से अवेयरनेस बढ़ा है। टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया के थ्रू काफ़ी अवेयरनेस बढ़ा है, और ये कंपलसरी भी मैंडेटरी किया गया है कि ये सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाए हर इंस्टीट्यूशंस में। तो उस तरीके से चेंज आया है, लेकिन उस समय उतना जागरूकता नहीं थी, तो हम लोगों को तो खुद से स्ट्रगल करना पड़ा था। पर इस मामले में मैं काफ़ी खुशकिस्मत था कि मेरा एडमिनिस्ट्रेशन इस मामले में काफ़ी कोऑपरेटिव था। बी it vice chancellor या जो एग्ज़ामिन चीफ थे, एग्जामिनेशन चीफ या रजिस्ट्रार, ये सभी लोग मेरे काफ़ी कोऑपरेटिव थे, जिसकी वजह से मेरे को स्कूलिंग में बल्कि मैं कहूँ कि मेरा जब फर्स्ट ईयर में विजन गया था उसके बाद सेकेंड ईयर मेरे लिए थोड़ा डिफिकल्ट रहा था, लेकिन एकेडमिकली स्पीकिंग थर्ड ईयर मेरे लिए बेस्ट ईयर था। और साथ ही साथ ऐसा भी नहीं है कि मेरा खाली एकेडमिक्स में, मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ घूमना फिरना, बैंगलोर को एक्सप्लोर करना, मेरे को खाने पीने का बहुत शौक़ है तो उस तरीके से घूमने फिरने का शौक़ है, अकेले दोस्तों के साथ गोवा तक गया हूँ मैं, तो उस तरीके से मेरा एक्सपीरियंस मेरे कॉलेज का बहुत अच्छा रहा। और साथ ही साथ फिर मैंने कई जगह इंटर्नशिप्स भी किए, जिसकी वजह से मेरे को एक बाहर के जो दुनिया है उसका अंदाज़ा लगा कि आपकी चीज़ें क्या हैं और करियर ऑप्शंस आपके लिए क्या-क्या हो सकते हैं। साथ ही साथ फोर्थ ईयर में हम लोगों को एक अपॉर्चुनिटी आया कि आप स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम में बाहर किसी यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ सकते हैं, तो मैंने उसके लिए अप्लाई किया और लकीली फिफ्थ ईयर में आ, मेरे को एक बहुत ही प्रेस्टिजियस कॉलेज जो यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया का लॉ स्कूल है, वहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी पड़ी मिली कि एक सेमेस्टर में मैं वहाँ पे जाके पढ़ सकूँ। काफ़ी सोचना पड़ा मेरे को इस बारे में, मेरे जो फादर थे उन लोगों उनको काफ़ी डर लगा कि इतनी दूर अकेला कैसे जा पाएगा। फिर वहीं लेकिन उन लोगों ने मेरे को कभी रोका नहीं। मेरी मम्मी का कहना यही था नहीं जाना ही चाहिए, इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी सबको नहीं मिलता, आपको मिल रहा है कॉलेज की तरफ से तो जाना ही चाहिए। और uh, मेरा उसका एम ये भी था कि मैं जानना चाहता था कि यहाँ और वहाँ के सिस्टम्स में हमारे लिए स्पेशली और पढ़ाई लिखाई में कितना डिफरेंस है और किस तरीके का नज़रिए में डिफरेंस है। तो वो एक एक्सपीरियंस भी मेरे लिए काफ़ी एनरिचिंग रहा, क्योंकि मैं जान पाया कि वो ऐसा क्या करते हैं कि वहाँ पे जागरूकता ज़्यादा है, क्योंकि एजुकेशन पे बहुत जोर है और वहाँ पे सिस्टम्स बहुत अच्छे तरीके से ऑलरेडी इन प्लेस हैं। तो वहाँ पे ऑलरेडी एक स्टूडेंट डिसेबिलिटी सेंटर था जिन्होंने मेरे को बुलाया स्टार्टिंग में ही और मेरे से पूछा कि आपके क्या-क्या रिक्वायरमेंट है जिससे कि आप एकेडमिकली और एक्स्ट्रा करिकुलरली सब कुछ कर पाएँ। और फिर वहाँ के डीन ने मेरे को ये प्रोवाइड किया, इंश्योर किया कि नहीं हम लोग आपको सब कुछ प्रोवाइड करेंगे। तो मेरे को कुछ भी चीज़ के लिए वहाँ पे ये नहीं बोलना पड़ा कि मुझे ये चाहिए, मेरे को इसके लिए जाना पड़ेगा, ये पूछना पड़ेगा, वो चीज़ें मेरे को पहले से ही प्रोवाइड करी गई। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस था वहाँ पे। फिर बाकी इंफ्रास्ट्रक्चरली बहुत डिफरेंस है, पीपल के माइंडसेट में बहुत डिफरेंस है कि अ, जनसंख्या कम होने की वजह से भी कह सकते हैं, या फिर मतलब वहाँ पे लोग फोर्थ कमिंग हैं, वो आपको असिस्ट करने के लिए या उसके लिए उनके लिए वो एक अजूबा नहीं होता। यहाँ पे भारत में क्या होता है कि आप किधर भी जाएंगे, बाहर जाएंगे, तो उनके लिए लोग आपको एक उस नज़र से देखते हैं कि उनके लिए एक आश्चर्य है, ये ये मतलब आप कैसे, ये कैसे कर पा रहा है, या उस तरीके से देखते हैं। तो वो एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस था, एक लर्निंग कर्व था मेरे लिए।
अब फिफ्थ ईयर में आते आते मेरा रुझान धीरे धीरे होने लग गया था कि मेरे को भी Civil Services ट्राई करना चाहिए। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स थे, फैमिली मेम्बर्स थे, जिन्होंने मेरे को ये बोलना शुरू किया कि नहीं, तुम लोग, तुम्हारा कैलिबर है, तुम केपेबल हो और हमें चाहिए कि ऐसे लोग हमारे गवर्नमेंट सिस्टम्स में आएँ, रिप्रेजेंटेशन बढ़े, जिससे कि एक एग्जाम्पल सेट हो। तो मेरा रुझान उस तरफ होने लगा था। लेकिन आ, मेरा जो हमारा रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है, मेरे को ज़ीरो डे के चलते मेरे को एक यहाँ के दिल्ली के नामी गिरामी एक लॉ फर्म है, Luthra and Luthra law offices, वहाँ पे मेरे को एक अपॉर्चुनिटी मिला कि मैं काम कर सकूँ। तो मुझे लगा क्यों नहीं मैं अपने प्राइवेट सेक्टर का भी एक एक्सपीरियंस कर सकूँ। तो इसीलिए मैंने सोचा कि अभी थोड़ा टाइम है भी अपने पास, तो ये एक्सपीरियंस कर लेते हैं, उसके बाद सोचेंगे थोड़ा। तो मैंने जुलाई 2015 में अपना कॉलेज पास आउट किया और उसके बाद ही फिर मैंने Luthra and Luthra law offices join किया यहाँ दिल्ली बाराखंबा रोड पे। तो लूथरा एंड लूथरा में मेरे को एक एक private law firm, private work place का एक एक्सपीरियंस मिला, जो कि काफ़ी एनरिचिंग था अपने आप में ही। आपको एक जानकारी मिलती है कि किस तरीके से सिस्टम्स वर्क करते हैं उधर, और वर्क प्लेस बहुत अच्छा था, वहाँ पे वर्किंग एटमॉस्फेयर भी अच्छा था, लोग बहुत अच्छे थे, बहुत वेलकमिंग थे, और आपको कुछ भी चीज़ों की ज़रूरत होती है तो थोड़ा आसानी से आपको वो मिल जाती हैं। सॉफ्टवेयर रहा हो मेरा, या मेरे को जैसे हेडफोन्स की ज़रूरत पड़ी या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हुई, तो उन्होंने मेरे को पूरा सपोर्ट किया और मेरा जो एक्सपीरियंस था काफ़ी अच्छा था। बट धीरे धीरे पाँच छः महीने होने के बाद मेरे को फिर से एक मतलब मेडिकली बहुत चैलेंजेस आने लगे थे। तो उस तरीके का एक दिसंबर 2015 में मेरे को आंखों में फिर से दिक्कत महसूस होने लगी थी। आ, मेरा ग्लोकोमा की प्रॉब्लम फिर से उभर आई थी। उसकी वजह से मेरे को राइट I में फिर से विजन में डिटोरिएशन फील होने लग गया था। तो उसके चलते फिर थोड़ा सा ये लगने लग गया था। एक तो क्या है कि प्राइवेट लॉ फर्म्स में और जितना भी कॉर्पोरेट वर्ल्ड है उसमें जो आपके वर्किंग आवर्स रहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा एग्जॉस्टिंग होते हैं। और ऐसा नहीं है कि अब अब इधर पब्लिक सेक्टर में जाओ आप ये तो वहाँ के वर्किंग आवर्स हेक्टिक नहीं है या क्या है। और उसके साथ ही साथ आपको जो भी फिज़िकल सपोर्ट चाहिए है या फिर आपको आ, मतलब एक जो फिज़िकल सपोर्ट चाहिए आपको, या आपको कोई ड्रॉप ऑफ कर दे, या आपको कोई बंदा जो है जो हमेशा आपको एक अवेलेबल रहे आपकी डे टू डे मोबिलिटी में, उस उस वजह से मेरे को थोड़ी दिक्कतें आने लग गई थी। और उस समय ही फिर मैंने सीरियसली सोचना स्टार्ट कर दिया था कि ऑल्टरनेट करियर क्या होना चाहिए। तो मैं उसी समय विजन IAS, मैं करोल बाग में रहता था, तो विजन IAS का वहाँ पे पास में ही सेंटर था, तो वहाँ पे मैं काउंसलिंग के लिए गया और वहाँ पे फॉर्चुनेटली मेरे को काफ़ी अच्छे से उन्होंने रिसीव किया। प्रतिभा मैडम करके थी, उन्होंने मेरे को पूरा प्रोसेस समझाया कि कैसे होता है, क्या है, और मेरे को मोटिवेट भी किया, नहीं नहीं आप कर पाओगे और आपका एजुकेशन बैकग्राउंड मैं देख रही हूँ या ये सब भी है तो कोई दिक्कत होगी नहीं। और फॉर्चुनेटली उन्होंने उनके थ्रू ही मेरे को एक कम्प्लीटली ब्लाइंड कैंडिडेट थे अजय अरोड़ा, 2015 में उन्होंने क्लियर किया। उनके थ्रू मेरे को उनका कांटेक्ट मिला और उनसे मेरी बातचीत हुई, तो मुझे कहीं लगा कि हाँ इस तरफ भी हम जा सकते हैं, ये एक ऑप्शन है जिधर हम देख सकते हैं। अ, लेकिन मेरे अ, क्योंकि मेडिकली बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस चल रहा था लाइफ में, तो उस तरफ ज़्यादा ध्यान दे गया नहीं उसके बाद। तो फरवरी 2016 में मेरा सर्जरी हुआ और फाइनली उस पॉइंट पे मेरे को, क्योंकि छुट्टी मिली हुई थी, मैं रिहेबिलिटेशन स्टेज में था, तो घर पे मेरे को सोचने का टाइम मिला और काफ़ी सारे जो मेरे फ्रेंड्स थे, कुछ लोग जिन्होंने Mains क्लियर किया था उसी टाइम Mains का रिजल्ट आया था, और उनमें से मेरा एक फ्रेंड भी था अमित श्रेयांश, वो भी पार्शली ब्लाइंड है और उसने भी क्लियर किया, तो मेरी उससे भी बात हुई, काफ़ी लोगों से बात हुई, तो मुझे कहीं ना कहीं लगा कि ये एक ऐसा करियर ऑप्शन है जो आपको बहुत सारी सुविधाएँ भी हैं, आपको एक रिकग्निशन भी मिलती है और साथ ही साथ चैलेंजिंग भी है, और आप, आप उसके थ्रू एक सोसाइटी की तरफ एक कंट्रीब्यूट कर सकते हो। तो जो प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे हैं शायद ऐसा कुछ कर पाएँ जिससे कि फ्यूचर में और जो हमारी कमिंग जनरेशन्स हैं वो फेस ना करें। और ये हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड कर पाता है ये फील्ड, जहाँ पे लोग आपको सुनते हैं और आप अपनी बातें लोगों तक पहुँचा पाते हैं, जिससे कि आप थोड़ी जागरूकता ला पाएँ, एक नॉलेज क्रिएट कर सकें सोसाइटी में कि आप में हौसला होने की ज़रूरत है। तो आपके सामने चैलेंजेस तो काफ़ी आएंगे, लेकिन अगर आपके अंदर डिटर्मिनेशन है, आपके अंदर अपने ऊपर विश्वास है, आत्मविश्वास है आपके अंदर, तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हैं, कोई भी बैरियर आप ब्रेक कर सकते हैं। तो उस तरीके से मैंने स्टार्ट किया अपना जर्नी। मार्च में मैंने लूथरा एंड लूथरा क्विट किया, रिज़ाइन किया, और वहाँ पे भी मतलब लोग काफ़ी अंडरस्टैंडिंग थे, उन्होंने मेरे को ऑल मतलब बेस्ट विशेस भी दिए और मतलब काफ़ी सारे मैंने अपने फ्रेंडशिप्स क्रिएट किए वहाँ पे। तो मेरी जर्नी स्टार्ट हुई मार्च 2016 में Civil Services की, काफ़ी स्टार्टिंग में मेरे को स्ट्रगल करना पड़ा क्योंकि हम लोगों के लिए जैसे मैंने बताया text to speech software, hard copies, क्या चीज़ें सॉफ्ट कॉपीज़ में अवेलेबल है, सिलेबस इतना वास्ट होता है, अपने आप में ही आप एक एबल बॉडीड पर्सन के लिए एक मतलब ये बहुत डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है, तो हम लोगों के लिए चैलेंजेस दुगने हो जाते हैं। तो उस तरीके से मेरे को काफ़ी टाइम लगा, दो तीन महीने लगे। मैं कई जगह काउंसलिंग करने गया, कोचिंग एक्सप्लोर करने गया कि कोचिंग करना चाहिए या घर पे बैठ के तैयारी करनी चाहिए। तो उस समय मैंने ये डिसाइड किया कि लकीली ये था कि विजन IAS एक ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट था जहाँ पे आ, वो टेक्निकली काफ़ी एडवांस्ड है टेक्नोलॉजिकली, उन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प भी करी, तो इसलिए मेरे को ऑनलाइन मटेरियल एक्सेसिबल हो गया था। तो उसकी वजह से मैंने सोचा मैं घर पे बैठ के शायद तैयारी कर पाऊँगा। और क्योंकि मैं लॉ ग्रेजुएट था तो मैंने लॉ ऑप्शनल ही चुना, तो मुझे लगा कि लॉ की तैयारी मैं खुद से कर पाऊँगा, क्योंकि ग्रेजुएशन सब्जेक्ट मेरा वही था। तो उस तरीके से मैंने स्टार्ट किया, लेकिन फिर मुझे रियलाइज़ हुआ जो प्राइमरी मटेरियल था आपका एन सी आर टीज़ हैं या लक्ष्मीकांत है, रमेश सिंह आपकी इकोनॉमिक्स की बुक है, नितिन सिंघानिया आपके आर्ट एंड कल्चर की बुक है, शंकर IAS एनवायरनमेंट, ये सब बुक्स जो है आपके एक्सेसिबल ही नहीं थे। तो मेरे को उसके लिए बहुत मशक्क़त करनी पड़ी। काफ़ी टाइम मेरा उसी में गया कि मैं कहाँ से उस तरीके से ये लाऊं चीज़ें कि आपको मटेरियल मिले जो आपके सॉफ्टवेयर्स के साथ कंपैटिबल हो। तो फिर आ, मेरे को National Association for the Blind Ajay Arora के थ्रू ही पता चला। आ, तो उन्होंने मेरे को बताया कि एक ऐसी संस्थान है जो हमारे लिए काम करती है, उन्हीं की एक डिजिटल लाइब्रेरी है जिसके थ्रू मेरे को एन सी आर टीज़ की ऑडियो बुक्स और काफ़ी सारे Civil Services का मटेरियल एक्सेस हो पाया। और उन्हीं के थ्रू मैंने ये अपने जो बहुत सारे बुक्स थे उनको कन्वर्ट कराया, स्कैन कराया, वर्ड वर्ड डॉक्यूमेंट फॉर्म में उन्हें कन्वर्ट कराया जिससे कि मैं उन्हें पढ़ पाऊँ। साथ ही साथ मेरे को लॉ ऑप्शनल के प्रेपरेशन में भी ये काफ़ी चैलेंज रहा क्योंकि आ, हम लोगों को उसमें कमेंट्रीज रेफ़र करने पड़ते हैं, काफ़ी बड़े बड़े कमेंट्रीज रहते हैं, वो भी सॉफ्ट कॉपीज़ में अवेलेबल नहीं है। अनफॉर्चुनेटली लीगल फील्ड ऐसा है जहाँ पे आप जस्टिस, इक्वालिटी ये सब की बात करते हैं, पर मैं यही कहना चाहूँगा कि हमारे जो पब्लिशिंग हाउस हैं उन उनको थोड़ा जागरूक होने की ज़रूरत है। मेरे को काफ़ी दिक्कत आई इस चीज़ में कि मतलब मेरे को इलेक्ट्रॉनिकली एक्सेसिबल फॉर्मेट्स में बुक्स मिल पाएँ, तो मेरे को हेल्प लेना पड़ा ये National Association for the Blind. अब तो कॉपीराइट एक्ट में भी आपके ये प्रोविजंस आ गए हैं कि हम लोगों के लिए वो जो भी प्रिंटली प्रिंट डिसेबल्ड लोग हैं, इंटरनेशनल कन्वेंशंस भी हैं, तो उसके थ्रू आपको वो एक्सेस हो जाते हैं। वो हमारे लिए एक फैसिलिटी है कि हम वो बुक्स को कन्वर्ट करा सकते हैं और एक्सेस कर सकते हैं for not for profit purposes के लिए। तो उसके थ्रू मेरा पहला अटेम्प्ट लगभग इन्हीं चीज़ में चला गया। तो प्रीलिम्स मैंने उस साल भी क्लियर कर लिया था, तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं क्लियर कर पाऊँगा। तो एक डेढ़ महीना लगभग वो होता है कि आपका वो उस तरीके से आपका फोकस नहीं रहता, तो रिज़ल्ट आया तो मैंने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया। तो Mains लिखना था, दो महीने ही बचे थे, तो ज़्यादा जितना तैयारी हो पाया मैंने किया, लेकिन उस तरीके से प्रेपरेशन नहीं था। एग्ज़ाम्स लिखे, वो मेरा पहला ही एक्सपीरियंस था। कॉलेज में मैं रीडर लेता था, स्क्राइब नहीं लेता था, लिखता खुद ही था। तो यहाँ पे UPSC में क्योंकि फिक्स्ड आंसर बुकलेट होता है तो कमीशन का ही स्क्राइब लिया, आप उनको नहीं जानते नहीं हो, आप पहली बार मिलते हो, उनके साथ कंपैटिबिलिटी बिठाना और डिक्टेट करना एक अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज था मेरे लिए, क्योंकि जब आप खुद लिख रहे होते हो और डिक्टेट कर रहे होते हो उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो वो उसके साथ डील करते हुए मैंने पहला अटेम्प्ट दिया। जब मैंने दिया भी, उसके बाद जब मैं बाहर आया तो मुझे उम, कम ही उम्मीद थी और उसी के चलते मेरा पहला Mains तो नहीं हो पाया था। पर मुझे ये कॉन्फिडेंस ज़रूर था इस एक्सपीरियंस से कि नहीं, मैं कैपेबल हूँ, मेरे अंदर वो इंग्रेडिएंट्स तो मौजूद है, बस मेरे को अपने ऊपर ये ट्रस्ट रखने की ज़रूरत है। यहाँ पर मेरे फ्रेंड्स हैं, मेरे फैमिली, मेरे मम्मी पापा, मेरी सिस्टर, उनका बहुत बड़ा रोल रहा। उन्होंने मेरे को let down नहीं होने दिया। उन्होंने कहा नहीं, इस बार तो तुम्हारे पास, तुम्हें पता भी लेट ही चला कि आप प्रीलिम्स क्लियर कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, तो उसके चलते लेट भी तैयारी स्टार्ट करी थी, तो कोई बात नहीं, आप दोबारा लिखो, आप कर पाओगे। तो वो अटेम्प्ट मैंने सेकंड अटेम्प्ट थोड़ा बेटर तरीके से दिया। मेरा प्रीलिम्स में भी काफ़ी अच्छा स्कोर आया था, ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी था Mains में आ, इस बार मैंने अच्छे पेपर्स भी लिखे थे। पर फिर भी कहीं ना कहीं मुझे लगा लॉ में मेरे कहीं ना कहीं कमी रह गई थी ऑप्शनल में। तो जब जनवरी में 2018 में रिज़ल्ट आया और मैं Mains के Mains क्लियर नहीं कर पाया, तो कहीं ना कहीं मुझे अंदाज़ा था कि मेरा कहीं ना कहीं कमी रह गई है, हंड्रेड परसेंट अभी भी मैं नहीं दे पा रहा हूँ। तो आ, मेरे घर में भी काफ़ी उस समय डिसअपॉइंटमेंट था। मेरे मदर स्पेशली, मतलब उन्होंने मेरे को कहा क्या कर रहे हो, और मतलब एक्चुअली मेरा हमेशा से ही ये रहा है कि मैं बहुत ही बैलेंस तरीके से पढ़ता लिखता हूँ। ऐसा नहीं रहा कि पता चला चौदह चौदह सोलह सोलह घंटे में दिन में पढ़ रहा हूँ, छः आठ घंटे पढ़ूंगा, बाकी जो भी मेरे हॉबीज़ हैं, इंटरेस्ट हैं, क्रिकेट का मेरे को बचपन से ही शौक़ रहा है, मूवीज़ देखने का शौक़ रहा है, तो उसमें मेरा बहुत रुझान रहता था। तो उन्हें लगता था कि इसमें तुम सब टाइम वेस्ट करते रहते हो और क्या ध्यान से नहीं पढ़ते हो या क्या है। लेकिन उस समय भी जो मेरे फादर थे उन्होंने मेरा कब कभी होप लूज़ नहीं करी। उन्होंने हमेशा यही कहा नहीं नहीं कोई बात नहीं, आ, कोई दिक्कत नहीं है, तुम दोबारा तैयारी करो और कोई नहीं होगा, आ, बिल्कुल कर पाओगे। और वो थोड़ा एक जल्दी का रिएक्शन लेता है। तो मेरे मदर ने भी फिर बाद में यही बोला, हम लोग हम लोगों का हमेशा से ही बचपन से ही यही मोटिव रहा है कि सॉल्यूशंस ढूंढो, प्रॉब्लम्स हमेशा रहेंगे, उनका सॉल्यूशंस निकालिए। तो सॉल्यूशन निकालने की जब बारी आई तो फिर मैंने सोचा कि अब एक्चुअली हम लोगों को एक गाइडेंस की ज़रूरत रहती है। घर पे बैठ के आप एक बाहरी दुनिया से वंचित रह जाते हो तो कहीं ना कहीं आपका जो माइंड है वो एक क्लोज्ड हो जाता है। तो उसके चलते मेरे को लगा कहीं ना कहीं कि मेरे को घर से निकलने की ज़रूरत है। तब मैंने निर्वाणा IAS अकेडमी है यहाँ दिल्ली में, वो लॉ ऑप्शनल की आपकी तैयारी कराते हैं, तो मैंने उन्हें ज्वाइन किया जनवरी 2018 में। मैंने काउंसलिंग सेशन वहाँ पे 2016 में भी किया था, लेकिन उनका जो एक पढ़ाने का तरीका है वो क्लासरूम बेस्ड है, तो मैं उस समय मेंटल सिचुएशन मेरा ऐसा नहीं था कि मैं दिल्ली स्टे बैक कर सकूँ, तो उसके चलते मैं रह नहीं पाया। तो फिर मैंने 2018 में वहाँ पे लॉ ऑप्शनल की कोचिंग स्टार्ट करी और कुछ मैंने चेंजेस भी लिए कि क्या रहा कि दो पहले दो साल में मैं मॉक्स नहीं लिख पाया क्योंकि स्क्राइब अवेलेबल नहीं हो पाता था बुलंदशहर में या उस तरीके से, तो मैं मॉक्स नहीं लिख पाता था। तो उसके वजह से कहीं ना कहीं आ, मैंने ट्राई किया कि मैं अपने आ, जो जर्नी है या जो भी मेरा अटेम्प्ट रहा है उसमें क्या क्या कमियां रहीं मैं उसको खोज पाऊँ और उस पर वर्क कर सकूँ। तो वो एक स्क्राइब का एक सिचुएशन था, मॉक्स ना लिख पाना और लॉ ऑप्शनल में कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाना। तो उस तरीके से फिर मैंने वो कोचिंग ज्वाइन किया, मैंने कुछ मॉक्स लिखे अपने फ्रेंड्स के हेल्प से दिल्ली में यहाँ पे, और प्रीलिम्स दिया। प्रीलिम्स क्लियर हुआ, लेकिन मैं प्रीलिम्स जब लिख के आया मुझे कहीं ना कहीं लगा कि मुझे इस बार तो निकालना ही है, तो कुछ जो भी स्टेप लेना पड़े वो लेना चाहिए। तो यहाँ पे जो निर्वाणा IAS अकेडमी के डायरेक्टर हैं मेरे सर करमजीत सिंह गिल, उनका बहुत बड़ा रोल रहा। मैंने उनसे बात करी तो उन्होंने मेरे से कहा कि देखो आ, मैं तुम्हें अश्योर कर सकता हूँ कि रिज़ल्ट तुम्हारा रहेगा पॉजिटिव क्योंकि तुम्हारा इम्प्रूवमेंट बहुत है। जो मेरा Mains पहली साल था और सेकेंड ईयर के Mains में लगभग मोर देन हंड्रेड मार्क्स का डिफरेंस था। तो इंग्रेडिएंट्स सारे मौजूद हैं, बस थोड़ा वर्क करने की ज़रूरत है, तो उसके लिए तुम्हें दिल्ली रहना पड़ेगा तीन चार महीने। तो उन्होंने मेरे को अश्योर किया कि नहीं मैं वर्क करूँगा जितनी भी मेहनत करनी पड़े, और मैं मम्मी के साथ यहाँ दिल्ली शिफ्ट हो गया था उस पीरियड के लिए। फिर कल पिछले साल जून 2018 में वो भी बहुत एक चैलेंजिंग सफ़र था क्योंकि हम लोगों के लिए पहला ही ऐसा बार था। मम्मी मेरे घर से पहली बार निकली थी मेरे साथ, तो वो एक जर्नी रही। लेकिन मेरे जो सर थे उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया और हमने काफ़ी मेहनत करी उन्हीं चीज़ों पे जो जिन चीज़ों में मैं लैक कर रहा था पिछले दो अटेम्प्ट्स में। लॉ पे बहुत वर्क किया मैंने, कम से कम 20 से 25 मॉक्स लिखे और आ, मेरे को वहीं पे सर की स्टूडेंट मान्या शर्मा थी जो मेरी स्क्राइब भी बनी फिर आ, इस बार। UPSC एक आपको ऑप्शन प्रोवाइड करता है कि आप या तो कमीशन का स्क्राइब ले सकते हो या आप अपना ही स्क्राइब ले जा सकते हो। तो कहीं ना कहीं और लोगों से मेरी बातचीत हुई और उनके एक्सपीरियंसेस से मुझे कहीं ना कहीं लगा कि अपने स्क्राइब के साथ आप थोड़ा प्रैक्टिस कर पाते हो, थोड़ा कंपैटिबिलिटी लेवल बेटर होता है, क्योंकि ये ऐसा एग्ज़ाम है जहाँ पे प्रेजेंटेशन और आपका आंसर राइटिंग बहुत मायने रखता है। तो उस तरीके से मुझे लगा कहीं ना कहीं उस तरीके पे वर्क करने की ज़रूरत है। तो ये वाले अटेम्प्ट में मैंने उन चीज़ों पे काम किया। Mains जब मैंने इस बार एग्ज़ाम्स लिखे, उसमें भी उतार चढ़ाव रहे। कुछ मॉक्स में मुझे लगा नहीं, इस बार भी कुछ इंप्रूवमेंट नहीं दिख रहा है सर, क्या करूँ मैं। तो उन्होंने मेरे को कभी भी डीमोटिवेट नहीं होने दिया और हमेशा ही एक पिलर की तरह खड़े रहे। आ, वो और फिर आ, मेरे हिस्ट्री के टीचर थे वहीं कोचिंग में, वाधवा सर, उन्होंने भी मेरे को इमोशनली बहुत सपोर्ट किया और काफ़ी वर्क किया, जिससे कि जो भी मेरे पहले दो साल में मेरे अंदर लिमिटेशंस थे या जो भी कमियां दिख रही थी हमारी स्ट्रैटेजी में, वो इम्प्रूवमेंट्स लाए। तो इस बार जब मैंने Mains लिखे तो मुझे कहीं ना कहीं उम्मीद थी, अंदर से मेरे को था कि मैंने अपने हंड्रेड परसेंट इस बार दिया है। तो इस बार ये होता कि I I would have been surprised कि अगर मेरा लिस्ट में नाम नहीं होता। और 20 दिसंबर 2018 वो दिन था जब आपको मेरे को पता चला कि हाँ मैं Mains क्लियर कर पाया। वो भी एक अपने आप में हिस्टोरिकल डे है कि आप फाइनली वो चैलेंज जो आप पूरा नहीं कर पा रहे थे वो आप पूरा कर पाए। तो फिर फाइनल स्टेज था और मेरा था ही हमेशा से ही, मतलब इस बार ये था कि इस बार निकालना ही है। तो लेकिन उसी बीच में एक डेवलपमेंट ये भी हुआ कि दो बार जब Mains नहीं लिखा तो मैंने ऑल्टरनेट ऑप्शंस ढूंढना शुरू कर दिया था। तो उसी के चलते मैंने क्लैट लिखा था 2018 में, जिसके चलते O N G C oil and natural gas corporation में मेरे को as assistant legal adviser recruitment हो गया था। तो दिसंबर में जब Mains का रिज़ल्ट आया उसी के पहले मेरे ज्वाइनिंग आ गई थी उसकी। तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर को मेरे को वहाँ पे बड़ौदरा में ज्वाइन करना था और मेरे ख्याल से 10-15 दिन बाद ही मेरी इंटरव्यू डेट आ गई। तो मेरा दूसरा ही दिन था interview, twelfth of February, eleventh of February से स्टार्ट हुए थे, तो ट्वेल्थ ऑफ फेब्रवरी से ट्वेल्थ ऑफ फेब्रवरी को मेरा इंटरव्यू था। तो वो भी एक अपने आप में एक बड़ा चैलेंज था, क्योंकि आप स्टार्टिंग में ही अभी शिफ्ट किया था, बड़ौदरा ज्वाइन किया था, तो आप उसको भी बिल्कुल छोड़ नहीं सकते थे, क्योंकि आपको एक सिक्योरिटी चाहिए होती है, एग्ज़ाम ही ऐसा है कि इतना अनसर्टेनिटी है यहाँ पे। तो फिर थोड़े टाइम काम किया वहाँ पे और फिर मैंने सर से भी एक टच में रहा। तो उसके बाद फिर मैं यहाँ पे लगभग ऐसे 21-22 जनवरी को मैं यहाँ पे आया और फिर तीन हफ्ते मैंने लगातार यहाँ से अप एंड डाउन किया है दिल्ली से बुलंदशहर, बुलंदशहर से दिल्ली, उस ठंडे ठंड के मौसम में। और आ, क्योंकि मेरा मानना यही था कि मैं अपने आप को इतना अक्लेमेटाइज कर लूँ, क्योंकि हम लोगों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है इंटरव्यू में, क्योंकि आप सामने वाले को देख नहीं पा रहे हो और ना आप उसका एक्सप्रेशन स्टडी कर सकते हो, तो आपको अपने हियरिंग कैपेसिटी पे ही अगेन रिलाई करना पड़ता है, अपने इंट्यूशन पे ही कि भाई सामने वाला आपको आपके आंसर्स पे कैसे रिएक्ट कर रहा है, या वो कहीं बोर तो नहीं हो रहा है, आपको वहाँ पे रुकना है, या इस तरीके की चीज़ों पे। तो मुझे लगा कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स मैं दे सकूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंटरव्यू में आपका नॉलेज तो इम्पोर्टेंट है ही है, बट क्योंकि Civil Services में आपका वो नॉलेज ऑलरेडी टेस्ट कर चुके हैं प्रीलिम्स और Mains पे, तो मेन आपकी जो पर्सनैलिटी है वो बहुत मायने रखती है। तो मुझे कहीं ना कहीं लगा कि मेरे को अपने पर्सनल पर्सनैलिटी पे, ओवरऑल डेवलपमेंट पे वर्क करने की ज़्यादा ज़रूरत है। तो उसके लिए वजह से मैंने लगभग नौ नौ दस मॉक्स लगभग अटेंड करे थे डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, मतलब निर्वाणा, विजन और फिर uh, संकल्प, जो कि जाना माना मतलब वहाँ वो इंटरव्यू की प्रेपरेशन कराते हैं, तो मैं वहाँ पे भी गया और वहाँ पे भी मेरे को काफ़ी अच्छे अच्छे लोग मिले जिन्होंने मेरे को काफ़ी सपोर्ट किया और एक स्पेशल अटेंशन भी मिला कि आपका मतलब जैसे मेरे मदर हमेशा ही जाते थे साथ में, तो उनको भी बिल्कुल कि घर की तरह, और वो भी बोर ना हो, और तो उस तरीके का एक एक एटमॉस्फेयर मिला और काफ़ी पॉजिटिव फीडबैक मिला। और इस इस इंटरव्यू प्रोसेस में भी जो मेरे निर्वाणा IAS अकेडमी के सर थे, गिल सर, उन्होंने मेरा बहुत हेल्प किया, मतलब in terms of revision of जो भी रिवीजन करना था कंटेंट का और डेफ पे जितना भी काम करना था, कम से कम चार या पाँच उन्होंने मेरे मॉक्स लिए, जिससे कि जो भी मेरे पर्सनैलिटी में या स्पीकिंग में थोड़े बहुत भी जो चिंक्स हैं वो निकाल सकें। और आ, मैं तो अपने आप को खुशकिस्मती समझता हूँ फिर अब अगर हाइंडसाइट में देखूँ कि मेरा इंटरव्यू जल्दी ही हो गया, क्योंकि जिन लोगों का इंटरव्यू बाद में होता है इतनी एनजाइटी हो जाती है, आप इतने सारा वेट करते हो और बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, और फिर आ, ऐसा लगता था कि सारी चीज़ें आपके अगेंस्ट है, odds are all stacked against you. तो मेरा जिस दिन इंटरव्यू था तो सबसे पहला नंबर ही मेरा था। तो मेरे बोर्ड जो है सुजाता मेहता मैडम का बोर्ड था, तो पहला ही मेरा इंटरव्यू था, तो वो भी एक अपने आप में आपको एक नर्वसनेस हो जाती है। पर मैं गया, काफ़ी दे के आया कॉन्फिडेंटली अपना इंटरव्यू, लेकिन जब बाहर आया तो मुझे था कॉन्फिडेंस कि नहीं, हाँ मतलब मेरा इंटरव्यू ठीक हुआ है। और फिर उसके बाद मैं वापस चला गया बड़ोदरा, लेकिन फिर पाँच अप्रैल को इस बार रिज़ल्ट आया और फाइनली वो समय ऐसा था कि मतलब एक हफ्ते से हम वेट कर रहे थे रिज़ल्ट आ जाएगा, अब आएगा, नज़रें गड़ी हुई थी UPSC की वेबसाइट पे, इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट टाइम था, इतनी एनजाइटी कि इस बार होगा नहीं होगा, क्या होगा, इतने सारी मेहनत जो करी है वो आपकी रंग लाएगी कि नहीं लाएगी, सबके फ़ोन आने लग जाते हैं आपसे पूछने कब आएगा रिज़ल्ट, क्या रहा।
बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल होता है वो टाइम आपके लिए, लेकिन वो शाम को जब रिज़ल्ट आया फाइनली तो खुशी से ज़्यादा तो सबसे पहले एक रिलीफ था कि हाँ नहीं आप आप लिस्ट में हो। और फिर काफ़ी सारी चीज़ें हुई, फ़ोन वोन आने लगे, तो घर में एक अलग ही माहौल था और फाइनली ऐसा लगा कि नहीं ये सफ़र आप आपके सामने हर्डल्स काफ़ी थे, लेकिन मतलब जो भी ये सफ आपके हर्डल्स थे वो वर्थ इट थे। आपको जब एक एक जो एक अटेंशन कह लीजिए या जो एक आपको रिसेप्शन मिलता है उसके बाद वो एक अलग ही फीलिंग है। पिछले दो तीन महीने मैं कह सकता हूँ कि मेरे लाइफ के सबसे अच्छे पलों में से थे और आ, आपका फैमिली का सपोर्ट, आपके फ्रेंड्स का सपोर्ट, आपके टीचर्स का सपोर्ट, आपके जितना भी जहाँ से भी आपने अपने कोचिंग की गाइडेंस ली है या आपके जो मेरी स्क्राइब रहे या मेरे मतलब कुछ भी बहुत ही क्लोज क्लोज फ्रेंड्स, जैसे कि मैं मानता हूँ कि अमर जैन एक है, मेरा बहुत ही क्लोज फ्रेंड है, ही इज़ कम्प्लीटली ब्लाइंड। उन उन्होंने मेरे को काफ़ी मोटिवेट करते रहे हैं वो regularly. He has been you know one person who I always look up to, very active. आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो ब्लाइंड है और इतना एक्टिव है और he is professionally very well equipped, बहुत ही सक्सेसफुल भी है। जितने भी हमारे ये बहुत सारे ऐप्स हैं एक्सेसिबल हुए हैं उन्हीं की देन है। तो बहुत सारे लोग रहे हैं जो मेरे इस जर्नी में जिनका रोल रहा है। और मैं मानता हूँ कि अगर आपके अंदर एक जज्बा है, क्षमता है, अपने ऊपर एक विश्वास है, तो आप लाइफ में कुछ भी अचीव कर सकते हैं। कितने ही हर्डल क्यों ना आए आपके सामने, कितने ही रोड ब्लॉक्स क्यों ना हो, आपके लिए वो सब एक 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 आ, फिर आपके लिए एक वो एक मेमोरी की तरह रह जाते हैं और मतलब आपको लगता है कि एक लार्जर पिक्चर का एक वो छोटा सा हिस्सा थे जो कि अब फाइनली आपको दिखने लगती है। और खैर मैं तो ये भी मानता हूँ कि ये सिर्फ एक बिगिनिंग है, जस्ट अ सिंगल स्टेप। काफ़ी कुछ चैलेंजेस अभी फ्यूचर में भी आएंगे। लाइफ है आपकी, मतलब ज़िंदगी चलती रहती है, कुछ ना कुछ चैलेंजेस हमेशा चलते रहते हैं और हमें उसके लिए तैयार ही रहना है। मतलब ये ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको एक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है कि आप अपनी सोसाइटी के लिए वर्क करो और लोग आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप कुछ ऐसा करोगे जिससे कि समाज में बदलाव आए और हमारा जो देश है वो विकास की तरफ बढ़े और जो हमारे प्रधानमंत्री की भी सोच है एक न्यू इंडिया हम क्रिएट कर सकें, उसमें हमें एक वो जो इंक्लूसिव इंडिया बनाने की ज़रूरत है जिसमें कि सारे जो हमारे समाज के लोग हैं, be it minorities, be it आपके जेंडर डिफरेंसेस हैं या फिर हम जैसे लोग जो डिफरेंटली एबल्ड हैं या सीनियर सिटीजन्स हैं, उन सबको हम साथ लेके चल सकें और उनका ओवरऑल डेवलपमेंट कर सकें। तो वो ही एक हम, हमारा मोटिव है। और फाइनली अगर मैं जो फ्यूचर एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए कुछ कहना चाहूँगा तो वो यही है कि अपने आप पर विश्वास रखो। ये एक ऐसा एग्ज़ाम है जो आपको अपने अंदर तक जानने के लिए मजबूर करता है। एक एक आपको पेशेंस और एक परसिवरेंस की ज़रूरत है जो चाहिए। फाइनली मैं इस वीडियो का अंत पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की कुछ पंक्तियों के साथ करना चाहूँगा। क्या हार में क्या जीत में, क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, कर्तव्य पथ पर जो भी मिला यह भी सही वह भी सही, वरदान नहीं मांगूंगा कुछ भी हो पर हार नहीं मानूंगा। Thank you.